Guys welcome back once again to another video. मेरा नाम है दीपांशु और मैं स्टडी वीज़ाज और वर्क वीज़ा से रिलेटेड वीडियोस बनाता हूँ। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि MALTA में जॉब कैसे अप्लाई करते हैं, क्योंकि मेरे प्रीवियस वीडियोस बेसिकली बेस्ड होते हैं कि कौन-कौन सी वेबसाइट से जॉब अप्लाई करना है, लेकिन कैसे करना है ये कभी नहीं बताया। तो आज के इस वीडियो में यही जानने वाले हैं। तो दोस्तों, जब हम किसी भी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं, वेदर आप MALTA में करो, पोलैंड में करो, पोर्चुगल में करो या इंडिया में करो, आपको दो डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट रहती है। पहला होता है सीवी रेज्यूमे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और सेकंड होता है दोस्तों कवर लेटर, जिसको काफ़ी लोग नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। तो जानेंगे आज हम कि कवर लेटर क्या होता है, कैसे प्रिपेयर होता है, और उसके सैम्पल्स भी दूंगा। और सैम्पल्स में अगर आपकी इंग्लिश भी वीक होगी तो भी आप इजीली उन कवर लेटर्स को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले कवर लेटर इंपॉर्टेंट क्यों होता है और क्यों बनाया जाता है, तो इसके लिए सबसे पहला रीज़न है दोस्तों, आप उस पर्टिकुलर जॉब के लिए जो आपका मोटिवेशन होता है और एंथुसियाज्म होता है वो शो करते हैं आप कवर लेटर से। आप कितने सीरियस है उस जॉब को लेकर वो शो करते हैं आप अपने कवर लेटर में, क्योंकि आप ये सारी चीज़ें जो है आप, अ, सीवी में नहीं शो कर सकते। सीवी में सिर्फ आप आपका experience ऐड करते हैं दो की जो कि वर्ड्स में होता है, और साथ ही साथ सिर्फ और सिर्फ आप आपका क्वालिफिकेशन ऐड कर सकते हैं। बट यहाँ पर हम हमारी सीरियसनेस, मोटिवेशन, ये सारी चीज़ें दिखाते हैं। एंड दोस्तों थर्ड, हम इस कवर लेटर में लिखते हैं कि क्यों हम इस पर्टिकुलर जॉब के लिए एक परफेक्ट कैंडिडेट हो सकते हैं, और लास्टली अगर हमारा कुछ पर्सनल इशू है तो वो भी मेंशन कर सकते हैं हम इस कवर लेटर में। सपोज आपकी 2017 में जॉब थी एंड then आपने 2 इयर्स का गैप ले लिया एंड then again 19 में स्टार्ट करी, तो वो गैप क्यों लिया, ये सारी चीज़ें थोड़ी बहुत आप जस्टिफाई कर सकते हैं। तो नहीं नहीं नहीं, यहाँ नहीं आ रही कार, तो इट्स फाइन। तो ये तो रीज़न हो गए दोस्तों क्यों हमें कवर लेटर लिखना पड़ता है और बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसलिए मेक श्योर कि आप भी कवर लेटर अटैच करें जब आप किसी भी जॉब के लिए एप्लीकेशन कर रहे हो। नाउ ये कवर लेटर लिखते कैसे हैं, तो दोस्तों पहले तो हम इसका फॉर्मेट डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों कवर लेटर सिर्फ टू टू थ्री पैराग्राफ्स में आपको लिखना है, इसमें अराउंड 300 टू 400 वर्ड्स लिखने हैं, और, अ, कोशिश कीजिएगा कि जो फॉन्ट होंगे वो एरियल या कैलिब्री हो। सेकंड दोस्तों इसका फॉर्मेट ऐसा होता है, यहाँ पर सबसे पहले name of the hiring manager, then उसके बाद ईमेल एड्रेस उनका, देन फ़ोन नंबर, देन फिर एड्रेस आता है कंपनी का, और उसके बाद फिर आप सैल्यूटेशन करते हैं जैसे कि डियर सर लिख सकते हैं, या डियर, अगर देखो एक और इसमें, अ, एस्पेक्ट है, जैसे अगर आप डियर हायरिंग मैनेजर का आपको नाम पता है ना तो नेम लिखिएगा, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे बहुत पर्सनल फील करवाएगा वो हायरिंग मैनेजर को कहीं ना कहीं। जैसे आप लोग कॉमेंट्स में लिखते हैं, मेल्स में लिखते हैं ना मेरा नाम, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, सभी को अपना नाम सुनना बहुत अच्छा लगता है। तो वैसे ही यहाँ पर भी दोस्तों नाम से ही पुकारा जाता है, तो आप लोग नाम लिख सकते हो, उसमें कोई इशू नहीं है। तो ये हो गया एक सीन। नाउ क्या लिखना है उस कवर लेटर में, उन 2 से 3 पैराग्राफों में हमें लिखना क्या है। तो सबसे पहले तो लिखना है क्यों आप इस पर्टिकुलर जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो दोस्तों, why are you applying for this job, main reason यही होता है दोस्तों। सेकंड, आपके जो एक्सपीरियंसेस है वो थोड़े से डिफाइन करना है डिफरेंट वर्ड्स में, क्योंकि आप वो तो सीवी में भी ऐड करोगे, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट वर्ड्स में कॉन्साइज करके, ब्रीफ करके उसे जो है आपको लिखना रहेगा। थर्ड इंपॉर्टेंट रहेगा कि आप इसी पर्टिकुलर कंपनी के साथ क्यों जॉब करना चाहते हैं, why you keen to work with this company only, तो ये भी आपको मेंशन करना पड़ेगा। कंपनी के ग्रोथ रेट्स बताइएगा, सैलरी पैकेजेस, मतलब मेनली तो आपको ग्रोथ से रिलेशन में ही बताना है तो वर्थ रहेगा वो। And fourth, why you think you are a perfect candidate for this job, क्यों आप एक परफेक्ट कैंडिडेट हो सकते हैं इस जॉब के लिए, वो बताना रहेगा। तो ये कंटेंट होता है दोस्तों, सिर्फ दो से तीन पैराग्राफ में आपको लिखना रहेगा। नाउ अब ये तो हो गया चलो कि कवर लेटर में क्या लिखना है। अब मुझे बताया, अब दीपांशु, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि यार इसने बोला था कि एक एग्जाम्पल दूंगा मैं, तो ये स्क्रीन पर आपको एग्जाम्पल एक दिख रहा है, ये एक प्रोफेशनल कवर लेटर है और बहुत ही सही तरीके से बनाया गया है, इसलिए मैंने ये कवर लेटर आपके सामने अभी शेयर कर रहा हूँ। अब इंपॉर्टेंट ये है कि आप लोग किसी भी प्रोफेशन में हो तो उसका कवर लेटर हम कैसे पता कर सकते हैं। तो there is a website called Indeed दोस्तों, यहाँ से आपको सिर्फ गूगल पर टाइप करना है Indeed cover letter. जैसे ही आप टाइप करेंगे तो डाउन साइड में आपको मिल जाएंगे बहुत सारे प्रोफेशन, जैसे आपको अकाउंटेंट्स दिख रहे होंगे, मैकेनिकल इंजीनियर, सारी प्रोफेशन यहाँ पर दिख जाएगी। जिस भी प्रोफेशन से आप बिलोंग करते हो ये प्रोफेशन आप सर्च करेंगे, उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपको एक कवर लेटर का पूरा कंप्लीट सैंपल मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे अगर हम वेटर सर्च करते हैं तो वेटर सर्च किया तो देखिए ये सर्च कर रहा है। अब इसके बाद देखो हमने ओपन किया तो ये पूरा वेटर का जो है ये सैंपल आ गया है। तो इस तरीके से आप किसी भी जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो तो यहाँ से कवर लेटर प्रिपेयर कर सकते हैं। और सीवी के लिए ऑलरेडी दोस्तों मेरा एक वीडियो है, तो उस वीडियो को भी आप रेफर कर सकते हैं। तो यही है दोस्तों, एट द एंड पे ये कहना चाहूँगा कि ये सीवी है और ये कवर लेटर है, जो कि दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होते हैं। काफ़ी लोग मेरे पास भी ईमेल्स आते हैं जिसमें कोई भी कवर लेटर अटैच नहीं करता, सिर्फ अपने सीवीज अटैच कर देते हैं और बोलते हैं कि दीपांशु मुझे ये जॉब चाहिए वो जॉब चाहिए। ऐसे नहीं होता है दोस्तों, आपको थोड़ा बहुत तो एक्स्ट्रा एफर्ट्स डालने पड़ेंगे। और एक बार जब आपने कवर लेटर प्रिपेयर कर लिया ना, तो उसके बाद उसी कवर लेटर को एडिट कर करके आप थाउजेंड्स ऑफ जॉब्स की एप्लीकेशन कर सकते हैं। जैसे सीवी को एडिट करते होंगे या नहीं पता नहीं, लेकिन सेम सीवी से अप्लाई करते हो वैसे ही कवर लेटर में भी थोड़ा सा एडिट, जैसे कंपनी के नेम वगैरह चेंज करके थाउजेंड्स ऑफ जॉब्स के लिए एप्लीकेशन कर सकते हो। और काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा आपकी पर्सनल, आपकी एप्लीकेशन जो है फिर वो सौ एप्लीकेशन से बहुत अलग दिखेगी अगर आप कवर लेटर अटैच करोगे तो। आज सपोज मेरी खुद की कंपनी होती तो मैं भी ये सोचता ना दोस्तों कि यार ये बंदे ने एफर्ट्स डाले, कवर लेटर लिखा इस बंदे ने, इसने सीवी अटैच किया, तो यार इस, तो ये सीरियस इस जॉब के लिए, तो इसको रखना रहेगा तो बेटर होगा। तो इसी तरीके से हर एम्प्लॉयर सोचता है दोस्तों। तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहा हो। अगर इस वीडियो से आपको कहीं पर भी जॉब मिलती है तो कमेंट सेक्शन में इंस्टाग्राम पर thank you बोलना मत भूलना। तो चलिए आज का वीडियो यहीं खत्म करते हैं। See you in the next one, tata, see you.